नमस्कार, मैं डॉक्टर आशा आज आपको बताने वाली हूँ जिन बहनों के प्रेगनेंसी है और प्रेगनेंसी पीरियड में तीसरे महीने से उनको मल्टीविटामिन और कैल्शियम डबल डोज में लेना है, यानी जो 250 की एमजी की मात्रा होनी चाहिए उसको 500 mg की मात्रा कम से कम आ, पूरे दिन में एक बार अवश्य लेनी चाहिए। तो उसकी कैल्शियम की टैबलेट्स आती हैं वो, और आयरन की जो कैप्सूल्स आते हैं वो भी ले सकती हैं। वैसे हमको जो खाने पीने की चीज़ों में आयरन और कैल्शियम कहाँ से मिलेगा वो मैं आपको बता रही हूँ। कैल्शियम तो मिलेगा दूध से, यदि आप एक गिलास दूध सुबह एक गिलास शाम को लेती हैं तो कैल्शियम की मात्रा पूरी हो जाती है। आयरन है जैसे फ्रूट है, केला है, उससे भी आपको आयरन मिलता है। आप इमली खाती हैं उससे भी आपको फोलिक एसिड और आयरन मिलता है। इमली की चटनी भी खा सकती हैं आप। अन्य जितने भी फ्रूट्स वगैरह हैं जिनमें रिच विटामिन सी होता है, आंवला है, उसमें आपको आयरन भी मिलेगा, कैल्शियम भी मिलेगा, विटामिन सी भी मिलेगा। तो आंवले का मुरब्बा है, आंवले की चटनी है, इस प्रकार की मेडिसिन भी आप ले सकती हैं। चरक की मैनन माल्ट आती है जो विशेष रूप से प्रेगनेंसी में या दौर्बल्य में ही काम आती है, वो भी आप अपने चटनी चाटने के लिए एक चम्मच चटनी एक गिलास दूध के साथ में आप सुबह शाम ले सकती हैं। तो जिससे कि जो प्रेगनेंसी पीरियड में जो दौर्बल्य है वो ना आए आपको, और आप अपने बच्चे को प्रॉपर विटामिन्स, रिच विटामिन्स देकर अपने अपने आप को और बच्चे को कुपोषण से दूर रख सकें। ये मेरी आपसे विशेष अनुरोध है कि प्रेगनेंसी पीरियड में कोई भी कोताही न बरतें।